प्रिय विद्यार्थियों, हिमाचल प्रदेश सरकार की पहल समग्र Career online के आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आपको ये मैं याद दिला दूँ कि हम लोग पढ़ रहे हैं Career में प्रवेश के चरण, और मैंने आपसे चार चरणों की बात की थी। अपने बारे में पता करना, करियर्स के बारे में पता करना, उनमें से चुनना और उसकी तैयारी करना। हम दूसरे चरण पे हैं करियर्स के बारे में पता करने के, एक्सप्लोरिंग करियर्स। इसके बहुत सारे चरण हैं। हम ये जान चुके हैं कि Career के नाम का क्या अर्थ है। हम ये जान चुके हैं कि उनमें कौन-कौन सी गतिविधियाँ होती हैं, वर्किंग कंडीशंस कैसे हैं, उस Career से जुड़े हुए रिस्क्स कौन से हैं, उसमें सैलरीज क्या हैं, पर्क्स क्या हैं। और आज हम जानेंगे कि हर Career के कुछ Advantages हैं और कुछ Disadvantages हैं, कुछ सकारात्मक पहलू हैं, कुछ नकारात्मक पहलू हैं। दरअसल जब हम किसी से Career के बारे में पूछते हैं या पता करते हैं तो हमारा ध्यान उनके सकारात्मक जो पक्ष हैं, Advantages हैं, उन्हीं पे जाता है, जबकि हमें दोनों पता करना चाहिए। तो आज हम इनके बारे में समझेंगे और ये जानना क्यों ज़रूरी है, ये समझने की कोशिश करेंगे। तो आज का विषय है advantages and disadvantages of a career. Advantages से हम क्या समझते हैं? Advantages का मतलब है, जैसा मैंने कहा, किसी भी Career के सकारात्मक पहलू। Career की वो चीजें जो हमें अट्रैक्ट करती है, अपनी तरफ खींचती है, जिसकी वजह से हम उस Career में जाना चाहते हैं, वो हो गई उस Career की Advantages. और Disadvantages क्या हैं? Disadvantages किसी भी Career के वो पहलू हैं जो नकारात्मक हैं, जिसकी वजह से कुछ लोग उस Career को नहीं चुनना चाहेंगे, जो अनडिजायरेबल है, अनअट्रैक्टिव है, उसको हम कहेंगे Disadvantages. इन दोनों शब्दों को और अच्छे से समझने के लिए आइए हम कुछ लोगों से मिलें। ये एक प्रशासनिक अधिकारी हैं, ये एक पुलिस अधिकारी हैं, ये एक मरीन इंजीनियर हैं, मर्चेंट नेवी में काम करते हैं। मर्चेंट नेवी आप में से कुछ लोगों के लिए शायद नया हो, कई लोग इसको समझते भी होंगे। नेवी दो तरह की है, एक जो नौसेना है, सेना का अंग है, और दूसरा समुद्र के रास्ते से जो व्यापार होता है उसको जो मैनेज करते हैं वो है। तो जो मरीन इंजीनियर हैं, समुद्री जहाजों पे जो इंजीनियर्स काम करते हैं, वो हैं ये। और इनको तो आप पहचानते ही हैं, ये एक शिक्षक हैं और ये एक बैंक मैनेजर हैं। ये पाँचों लोग अपने Career से बहुत खुश हैं, अपने काम को बहुत एंजॉय करते हैं।
लेकिन यदि आप इनके Career के दूसरे पहलू के बारे में इनसे पूछें तो देखिए, ये जो प्रशासनिक अधिकारी हैं वो कहते हैं इस Career से मुझे बहुत फ़ायदा है, लेकिन कई बार मुझे लगता है कि मैं शायद गलत Career में हूँ, क्योंकि इसमें मेरे काम के घंटे तय नहीं हैं। ये ऑफिसर हैं, अधिकारी जिनको कहते हैं हिंदी में। अधिकार जिनके पास है वो अधिकारी हैं। जिनके पास जितने ज़्यादा अधिकार होते हैं, दरअसल उनके पास कर्तव्य भी उतने ही ज़्यादा होते हैं। तो इनके दिन के काम के घंटे तय नहीं हैं, ये चौबीसों घंटे ड्यूटी पर हैं। उसी तरह से पुलिस अफसर हैं, सब लोग इनके जैसा बनना चाहते हैं, लेकिन इनके जीवन के कई ऐसे, इनके काम के कई ऐसे अंश हैं जो इन्हें उतने नहीं पसंद हैं। जैसे इनकी जिम्मेवारी है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना, लेकिन इस सिलसिले में उनको कई बार बहुत क्रिमिनल्स से मिलना पड़ता है, उनसे बात करनी पड़ती है जो इनको पसंद नहीं है, लेकिन इनको करना पड़ता है क्योंकि इनको पता है ये ज़रूरी है। अब जो ये मर्चेंट नेवी में है, बहुत अच्छा पैसा कमाते हैं, देश दुनिया घूमते हैं, आज यहाँ तो कल वहाँ होते हैं, लेकिन कई कई महीनों ये अपने परिवार से दूर रहते हैं। एक शिक्षक हैं, पढ़ाने को बहुत एंजॉय करते हैं, लेकिन जब एग्जामिनेशन ड्यूटी तीन घंटे इधर से उधर जाना पड़ता है, इतने सारे बच्चों की कॉपियां चेक करनी होती है, ये चीज़ इनको नहीं पसंद है। बैंक मैनेजर, इनके जैसा बहुत लोग बनना चाहते हैं, लेकिन यदि बैंक के हिसाब किताब में एक रुपए की भी गड़बड़ी हो जाए तो रात को ये नौ नौ बजे तक बैठकर काम करते हैं। तो देखा आपने, ये पांचों लोग जो भी कर रहे हैं उसमें खुश हैं। Career के Advantages की वजह से वो उसकी तरफ खींचे थे, लेकिन इनके Career में कई ऐसी चीजें हैं जो ये पसंद नहीं करते। तो आपको कुछ बातें याद रखनी है। पहली बात ये याद रखनी है कि Career के वह पहलू जो किसी के लिए एडवांटेज है, हो सकता है किसी और के लिए वो डिसएडवांटेज। जैसे मैंने जो मर्चेंट नेवी का उदाहरण दिया, तो उसमें उन्होंने कहा घर से दूर रहना, लेकिन मान लो किसी को घर से दूर रहना अच्छा लगता हो, उसके लिए तो एडवांटेज है। एक उदाहरण और देखते हैं। ये दोनों दोस्त हैं, एक ही कंपनी में काम करते हैं और ये कॉल सेंटर में काम करते हैं। और आपको पता है कॉल सेंटर में रात की ड्यूटी होती है, क्योंकि इनके जो क्लाइंट्स हैं वो जब जाग रहे होते हैं तो ये सो रहे होते हैं, और जब वो सो रहे होते हैं तो ये जाग रहे होते हैं। उनकी समस्याओं को इनको सॉल्व करना होता है, तो इनको रात को जागना पड़ता है। अब इनमें से एक व्यक्ति इस नौकरी को छोड़ना चाहता है क्योंकि उसको लगता है उसकी रातों की नींद खराब होती है। दूसरा व्यक्ति कहता है मुझे तो वैसे भी रात रात भर जागने की आदत थी, अब मुझे जागने के पैसे मिल रहे हैं तो मुझे मेरे लिए इससे अच्छा Career क्या है। तो रात को जागना पड़ रहा है, ये एक व्यक्ति के लिए एडवांटेज है तो किसी के लिए डिसएडवांटेज है।
तो फिर हम क्या करें? Career का चुनाव कैसे करें? तरीका यही है कि हर Career के कुछ पहलू आपको आकर्षित करेंगे, कुछ पहलू विकर्षित करेंगे, कुछ अपनी ओर खींचेंगे, कुछ अपने से दूर भगाएँगे। तो आपने उनको तोलना है। आपको उन्हीं करियर्स की तैयारी करनी है जिनमें Advantages आपको ज़्यादा दिखाई पड़ते हैं और उसकी तुलना में Disadvantages कम दिखाई देते हैं। तो इस वीडियो के मुख्य संदेश क्या हैं? मैं ये आपसे कहना चाहता हूँ कि जब आप किसी व्यक्ति से उसके Career के बारे में पूछते हैं तो उसके दोनों पहलुओं के बारे में पूछिए, उसके सकारात्मक पक्षों के बारे में भी पूछिए और नकारात्मक पक्षों के बारे में भी पूछिए। और ये याद रखिए कि हो सकता है कि जिसको वो नकारात्मक कह रहा हो आपके लिए वही सकारात्मक हो, या जिसको वो सकारात्मक कह रहा हो आपके लिए वो नकारात्मक हो। ये हमेशा याद रखें कि आपको ज़िंदगी में कभी परफेक्ट केक नहीं मिलेगा। परफेक्ट केक मतलब जिसका स्वाद भी आपकी पसंद का हो, रंग भी आप, आपकी पसंद का हो, आकार भी आपकी पसंद का हो, रेट भी आपकी पसंद का हो। कोई न कोई एक पहलू ज़रूर ऐसा होता है जो आपको पसंद नहीं होगा। तो जैसे कोई परफेक्ट केक नहीं होता, उसी तरह से कोई परफेक्ट Career भी नहीं होता। तो अंततः आप वो चुनिए जिसमें आपके लिए पॉजिटिव्स ज़्यादा हों और नेगेटिव्स कम हो। इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए हम अगले वीडियो में जानेंगे एंट्री रूट्स के बारे में, क्योंकि अभी तक हमने जाना Career के नाम हमें पता होने चाहिए, उनके एक्टिविटीज़ और टास्क्स पता होने चाहिए, वर्किंग कंडीशंस पता होने चाहिए, Advantages, Disadvantages, सैलरीज, पर्क्स पता होने चाहिए। अब जब ये चीज़ें पता हो गई और उसके बाद आपने तय कर लिया कि आपको इस Career में जाना है, तो फिर हमको क्या पता करना है? फिर हमको ये पता करना है कि आखिर उस Career में प्रवेश कैसे करते हैं। मैं अभी 10वीं में हूँ, मैं अभी 11वीं में हूँ, मैं अभी 12वीं में हूँ, मैं फला Career में जाना चाहता हूँ, तो मैं उसमें प्रवेश कैसे करूँ? तो ये आखिर एंट्री रूट्स हैं क्या, ये हम जानेंगे अगले वीडियो में। आप अपने प्रश्न, कमेंट्स, क्वेश्चंस, डाउट्स, क्वेरीज इस ईमेल एड्रेस पे भेजें और तब तक आशावान बने रहें, क्योंकि जब तक हमारे सपने जिंदा हैं, हम जिंदा हैं।